नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Your Dream में। Daily Dose Vocabulary, इस वीडियो के अंदर हम सीखेंगे दस नए वर्ड और ये डेली मैं आपको पोस्ट करता हूँ। डेली आपके लिए दस नए वर्ड लेकर आता हूँ। ये इंपॉर्टेंट वर्ड रहेंगे spoken english के लिए और सभी competitive exams के लिए। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला वर्ड है रेमिस। रेमिस मीन्स होता है लापरवाह। जो व्यक्ति केयरलेस होता है उसको बोलते हैं रेमिस, लापरवाह। केयरलेस और थोड़ा लेजी के सेंस में भी इस्तेमाल कर सकते हैं और लेजी मीनिंग केयरलेस के सेंस में ही जाता है। तो रेमिस मीन्स हुआ लापरवाह, ढीला ढाला रहता है, किसी भी चीज़ में विशेष दिल से काम नहीं करता है जो व्यक्ति, उसको बोलते हैं रेमिस। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों मैनिपुलेट। मैनिपुलेट मीन्स होता है हेर फेर करना, यानी अपनी बातों में फंसा लेना। हेर फेर करना, बातों में फंसा लेना, ठीक है। मैनिपुलेट करना है, घुमा फिरा के इधर उधर का कुछ भी बताकर अपनी बातों में हेर फेर कर लेना, ये मैनिपुलेट होता है। नेक्स्ट वर्ड है मेडन। मेडन मीन्स होता है first, F I R S T. Maiden means होता है फर्स्ट, यानी कि प्रथम। एक फ्रेज है मेडन स्पीच, इसका मतलब होता है फर्स्ट स्पीच, यानी कि पहला भाषण, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है माउडलिन। माउडलिन मीन्स होता है भावुक, जो बहुत ही सेंसिटिव टाइप का इंसान होता है, इमोशनल टाइप का व्यक्ति होता है, उसको बोलते हैं माउडलिन, बच्चों जैसा, राइट। मोटिव, मोटिव मीन्स उद्देश्य भी होता है और मोटिव मीन्स प्रेरणा भी होता है। एम इसका सिनोनिम होगा, एम ए I am target, और मोटिव मीन्स प्रेरणा भी होता है। तो इसका मतलब मोटिवेट, आप जानते हैं मोटिवेशन, मोटिवेट, इससे बने शब्द इसी वजह से प्रेरणा होते हैं, ठीक है, क्योंकि मोटिव सबसे बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड है स्कूल। यहाँ पे आप सोच रहे होंगे स्कूल वर्ड क्यों शामिल किया, तो आपको बता दें स्कूल मीन्स विद्यालय होता है, बिल्कुल सही है। स्कूल मीन्स होता है पढ़ाना लिखाना, यानी एक वर्ब भी है। विद्यालय की अगर बात करें तो ये नाउन है, और जब इसको एज वर्ब लेते हैं तो ये इसका अर्थ हो जाता है पढ़ाना लिखाना, अनुशासन सिखाना, ज्ञान देना, ये सारे अर्थ हैं स्कूल के। और वैसे विद्यालय, विद्यालय के सेंस में नाउन है और वर्ब के सेंस में पढ़ाना लिखाना, ज्ञान देना, अनुशासनबद्ध बनाना, ये सारे इसके अर्थ हैं, जो कि बहुत ही शानदार शब्द है। और इसको वर्ड ऑफ द डे आज हम लोग अपने वीडियो के अंदर रखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है डिटेस्ट। डिटेस्ट मीन्स होता है हेट, अबहोर। अबहोर एक मीनिंग है जिसका मतलब होता है, इसको इरेज करेंगे आर को, जी, हेट। और अबहोर मतलब भी होता है A B H O R, अबहोर मतलब भी होता है नफरत करना। अगर इसका फ्रेज की बात करें तो लुक डाउन अपॉन, इसका मतलब होता है नफरत करना। फियास्को, फियास्को मीन्स फेल्योर, असफलता, फेल्योर। नेक्स्ट वर्ड है फॉर्मेंट। फॉर्मेंट मीन्स होता है उकसाना, भड़काना, राइट, मतलब कुछ भी in negative sense it, it is used. तो फॉर्मेंट मीन्स हुआ भड़काना। फ्रीलांस, फ्रीलांस बहुत ही अच्छा शब्द है और फ्रीलांस का मतलब होता है स्वच्छंद, यानी कि एक निरंकुश टाइप से, ऑटोक्रेट टाइप के फ्रीलांस, मतलब मुक्त रहता है, किसी की मर्जी नहीं चलती, अपनी मर्जी करता है। तो डेस्पॉट सेंस यानी कि तानाशाह, निरंकुश, इस सेंस में भी इसको इस्तेमाल करते हैं। तो ये रहे आज के दस वर्ड दोस्तों। एक वर्ड मैं आपको देता हूँ जिसका आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगर आपने वीडियो पूरा देखा है तो उस वर्ड को आप ज़रूर बताएंगे कि उसका मीनिंग क्या होता है। तो दोस्तों मैं आपको एक वर्ड दे रहा हूँ, sanguine, S A N G U I N E, sanguine का मीनिंग आपको कमेंट बॉक्स में बनाना, बताना है। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को करिएगा सब्सक्राइब। यहाँ पर डेली आपको वोकेबुलरी, इंपॉर्टेंट वोकेबुलरी प्रोवाइड की जाएगी, साथ ही साथ english के सारे टॉपिक कवर किए जाएंगे। तो दोस्तों अब दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, टेक केयर।